जैसा कि आप जानते हैं, हमारे प्रोफेशनल क्रिकेट में क्रिकेट बैट्स जो होते हैं उसमें दो तरह के willow यूज़ किए जाते हैं, English Willow और kashmir willow. तो टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, सीधे पॉइंट पे आते हैं। यहाँ आप वीडियो में देख सकते हैं, सामने आपके एक एक तरफ kashmir willow रखा है, एक तरफ English Willow रखा है। और आज जानेंगे इस वीडियो में पूरा कि इनके एडवांटेजेस आखिर क्या होते हैं और फ़र्क क्या होता है इसमें। तो किसी भी चीज़ को आप अगर देखते हैं तो आप सबसे पहले उसमें जो अंतर होता है वो आप उसको देख के पहचानते हैं। यहाँ भी आप क्लियर देख सकते हैं, kashmir willow जो है आपके राइट साइड में ये रखा है, ये थोड़ा ब्राउनिश कलर का होता है। वहीं पे आप English Willow की बात करें, ये देखिए ये वाइट कलर का होता है, ज़्यादा इसके comparison में वाइट होता है। आजकल जो नए kashmir willow आज विलोज आ रहे हैं वो थोड़े इससे कुछ कुछ उनकी क्वालिटी मैच करने लग गई है, लेकिन फिर भी आपके जो kashmir willow है उसमें थोड़ा बहुत ब्राउनिश कलर रहेगा। अब कोई चीज़ का अंतर पहचानने के लिए फिर आप उसको अपने हाथ में पकड़ते हैं, तो जैसे ही आप आगे बढ़कर दोनों में से किसी भी तरह का बैट उठाते हैं तो आपको वहाँ भी डिफरेंस क्लियरली दिख जाएगा, क्योंकि आपके जो kashmir willow होते हैं वो English Willow से comparison में भारी होते हैं। जैसा कि आप जानते हैं kashmir willow जो हैं वो आपको 1200 ग्राम से ऊपर ही मिलते हैं करीब करीब, और ये जो हमारे English Willow हैं ये 1200 ग्राम से नीचे होते हैं। जैसा कि आपके सामने बैट रखा है, ये एसबी वाला, इसका वज़न 1230 ग्राम है, और ये जो एमआरएफ का आप देख रहे हैं इसका वज़न 1150 ग्राम है। ऑलमोस्ट 80 ग्राम का फ़र्क है, बहुत डिफरेंस आ जाता है इतने से भी। अब तीसरे पॉइंट की बात कर लेते हैं। आप बैट को हाथ में पकड़ेंगे तो फिर आप सीधी बात है एक बॉल लेंगे और उसका पिंग टेस्ट करेंगे, तो तीसरा डिफरेंस वहाँ पे आपको मिल जाएगा। आपका जो kashmir willow है उसका पिंग आ, हमारे English Willow के comparison में कम होता है। जैसा कि आप जानते हैं kashmir willow आपके kashmir से आता है और English Willow जो है वो आपके इंग्लैंड साइड से आता है, तो वहाँ की लकड़ी की डेंसिटी में बहुत अंतर होता है। डेंसिटी के ऊपर वीडियो चाहिए उसके लिए हम अलग से बना देंगे। डेंसिटी के में अंतर ये होता है कि ये ज़्यादा मतलब जुड़ा हुआ होता है तो इसका पिंग कम होता है और इसका इसके comparison में ज़्यादा होता है। और भी कई चीज़ें हैं जो सामने निकल के आती हैं। जैसा कि आप जान रहे हैं कि English Willow इंग्लैंड से आ रहा है और ये हमारा kashmir से आ रहा है, तो प्राइस में भी अंतर होगा और वहीं पे इनकी प्राइस निकल के आ जाती है। दोनों में बहुत अंतर आ जाता है। एक अच्छा kashmir willow आपको 2500 से 3000 में मिल जाएगा, और अच्छा English Willow आपको लेना है तो आपको आराम से 6 से 8 हज़ार रुपये तो खर्च करने पड़ेंगे। तो ये आ जाता है आपके प्राइस में डिफरेंस, और ये था हमारा comparison. इसके अलावा आपको और डिटेल चाहिए तो हम और डिटेल वीडियो बना सकते हैं, कमेंट कर देना।